पंद्रा जून दो पहर दो बजे गल्वान घाटे हिमालाई की उचाईयों पर भारतिय सीमा का एक सुधूर वीरान इलाका कॉर्पल एहमद बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सर देखें वहाँ और भी है परवतों पर उस दिन फॉजी कमांडोस अकेले नहीं थे दुश्मन जैनिकों ने गिर्टे पत्थरों की आज लेकर फॉजी यूनिट पर धवा बोल दिया कबिर बेसकार स्कॉर्ट थी का भारतिये शेंत्र घुसपाजियों से सामना हुआ रिपेट स्कॉर्ट थी का दुश्मन उसे सामना हुआ लेटनेंट सिंकी पेट्रोल थी टीम को जिस आखरी विरोधी का सामना करना पड़ा वो थे भूस खलन से किरे पत्थर और चट्टा और फिर अंधेरा चा गया छे घंटे बाद जब लेटनेंट सिंकी आख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहाड से हुई पत्थरों की उस बोचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोटाई थी पिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पांस बर्फ में शहीर हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे भारतिय सेनब बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी मैं ऐसा होने ही नहीं दूँगा बहादुरी भाहिचारे और भारत के लिए फौजी